ओ माय गॉड, ये कौन आ गया आज गार्डन में झूला झूलने। गार्डन में पानी वानी देने के बाद जब इधर नज़र पड़ती है ना, तो नज़ारा कुछ डरावना भी था और कुछ रोमांचक भी था। ये देखिए, देखने में क्यूट भी लग रहा था, पर इतना बड़ा था कि मुझे इसको देख के ही ना डर लग रहा था। इतनी बड़ी बड़ी तस्वीरें तो सिर्फ इंटरनेट पे देखी थी, हकीकत में इतने बड़े से पाला अभी तक नहीं पड़ा था, पर आज पड़ गया। ये देखिए कितने मज़े से पत्ती के ऊपर चढ़ के जनाब झूला झूल रहे हैं। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत करता है। आज का मेरे गार्डन का यही मेहमान है क्या, आप सभी ने पहचान ही लिया होगा, पर जिन लोगों ने नहीं पहचाना उनके लिए बता दूं, ये है Slug. इसके पहले भी छोटे-छोटे मैंने एक दो बार दिखाए, पर आज का बहुत बड़ा है। और देखिए, जैसे ही ये कंटेनर मैं उठाती हूँ, पत्ती हिलती है तो इसको एहसास हो जाता है कि कोई दुश्मन आ गया मेरे आसपास, और इसकी बॉडी सिकुड़ना शुरू हो जाती, क्योंकि ये खतरा भापते ही अपनी बॉडी को सिकोड़ के इतना छोटा कर लेते हैं कि आपको लगेगा पत्थर है। तो अब इसको मैं रखती हूँ उतार के नीचे और आपको बताती हूँ कि यहाँ पर ये Slug महाराज कितना बड़ा मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए, बॉडी का थोड़ा सा हिस्सा पत्ती के उस साइड पे इसने लटका लिया। अब यहाँ पर देखिए, ये दो पत्तियाँ हैं जीजी प्लांट की, जिनको मैंने प्रोपोगेट करने के लिए रखा हुआ था। एक सिंगल पत्ती पे इतना बड़ा Slug अगर लटका हुआ है तो इसका मतलब आपको पत्ती उखाड़ के देखने की ज़रूरत नहीं है कि आपकी पत्ती में जड़ें आई या नहीं आई। काफ़ी हैवी होता है ये अपना Slug और स्नेल। तो जब इतने बड़े Slug का वज़न एक पत्ती सह सकती है, बड़े मज़े से ये पत्ती के दोनों साइड लटक लटक के झूला झूल रहा है, इसका मतलब पत्ती में अच्छे से रूट्स आ गई हैं, पत्ती अच्छे से खड़ी है, है ना। बस यही बहुत बड़ा संकेत जो Slug महाराज दे के गए। अब मैं इसको फेंकने के लिए जब तक न्यूज़पेपर उठा के लाती हूँ, तब तक ये जनाब पत्ती से उतर के इस कंटेनर के साइड में चढ़ गए हैं। और ये ना अपनी पकड़ बहुत मजबूत बनाता है। मुझे थोड़ी सी मशक्क़त करनी पड़ी इसको छुड़ाने के लिए, एकदम से ऐसे लगता है इससे चिपक गया वो कंटेनर में। अब कुछ इसका ये जो लार्वा है, अंडे वंडे होंगे, इस पत्ती को मुझे धुलना पड़ेगा, नहीं तो इसके अंडे होंगे तो इसके और भी बच्चे पैदा हो जाएंगे। तो पत्ती को बाद में धुलूँगी, पहले तो इसको मैं फेंक के आती हूँ। देखिए थोड़ा सा सीधा करके दिखाऊँ, ये देखिए जितना साइज अभी दिख रहा है ना इसका, जब ये अंगड़ाई ले रहा था पत्ती के ऊपर चढ़ के, तो इससे पाँच सात गुना लंबी बॉडी दिख रही थी। <laughs> ये है इसकी खासियत। तो ये स्लग्स और snails आपके गार्डन में अगर कहीं दिखते हैं तो प्यार से इनको पकड़िए और बाहर फेंक दीजिए अपने पेड़ पौधों से दूर। घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है, पेड़ पौधे होंगे तो ये भी पनपेंगे, क्योंकि इनका तो खाना पीना यहीं होता है। वीडियो कैसा लगा बताइएगा, और जल्दी हाजिर होती हूँ किसी अगले वीडियो के साथ। अब तक के लिए धन्यवाद।